Subscribe कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोज़ सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों आज की रैंडम tech news शुरू करने से पहले आप लोग से मैं एक सवाल पूछना चाहता हूं। यहाँ मैं साइड में पोल पे एक सवाल क्रिएट कर रहा हूँ, क्या आप tiktok यूज़ करते हैं, हाँ या ना? अगर आप यूज़ करते हैं तो कितना यूज़ करते हैं? हाँ, वैसे मैं भी tiktok यूज़ करता हूँ, बट लेकिन तब यूज़ करता हूँ जब मेरा कभी थोड़ा मूड अपसेट होता है, क्योंकि tiktok में जाने के बाद अपने आप स्माइल आ जाती है, क्योंकि उसके कंटेंट्स को देखकर काफ़ी ज़्यादा अंदर से अच्छा फील होता है, मतलब अच्छा फील होता है। तो पोल क्रिएट कर रहा हूँ, वहाँ पे आप मुझे अपना जवाब दे देना हाँ या ना, अगर आप यूज़ करते हैं तो कितना यूज़ करते हैं। अब आप लोग ये सोच रहे होंगे कि आज अचानक tiktok के बारे में ऐसा क्या हो गया, तो मैं आपको बता दूं कि अब बढ़ते हैं सबसे पहले खबर की तरफ। अगर जब tiktok का नाम ही लिया है तो tiktok के से एक खबर भी है हमारे पास। जी हाँ, tiktok ने अपना मोबाइल लॉन्च कर दिया है। जी हाँ, tiktok की जो ऑनर है bytedance ने, उसने एक किसी पेरेंट कंपनी के साथ मिलके, यानी कि स्मार्टचैन पेरेंट कंपनी के साथ मिलके मोबाइल इंडस्ट्री में कदम रखा है। उन्होंने अपना नया स्मार्टफोन लॉन्च किया है जिसका नाम है स्मार्टसियन जियांगो प्रो 3। जी हाँ, इसको लॉन्च कर दिया है। इसकी सबसे बड़ी खास बात यह है कि ये लेटेस्ट स्नैपड्रैगन 855 प्लस पे आएगा। और सबसे बड़ा इसमें मेन फीचर ये होगा कि अगर फोन आपका लॉक्ड भी है तो ऊपर से स्वाइप अप करने के बाद आप इसमें डायरेक्ट tiktok में पहुंच सकते हैं। और इसके स्पेसिफिक फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको मिलेगा, इसके 3 वेरिएंट में लॉन्च किया गया है। इसमें आता है करीब 8 GB 128 GB का रैम है, जिसमें आपको 2899 युआन यानी करीब करीब 29,000 रुपये। 8 GB 256 GB variant की कीमत करीब 3199 रुपये यानी करीब करीब 32,000 रुपये रखी गई है। और वहीं इसके जो 12 GB 256 GB का मॉडल है, इसकी करीब कीमत 3599 युआन यानी करीब करीब 36,000 रुपये रखी गई है। यह केवल अभी चीनी मार्केट में अवेलेबल, लेकिन इतना जरूर कहा जा सकता है कि अगले साल तक हमें इस फोन को इंडिया में देखने को जरूर मिल सकता है। इसके बेसिकली फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको 6.3 इंच का full HD plus AMOLED display panel दिया गया है, जिसका स्क्रीन रेजुलेशन है 1080 × 2340 पिक्सल है। यह स्नैपड्रैगन 855 प्लस पे आएगा। इसके 3 वेरिएंट उपलब्ध है, जिसे आप माइक्रो SD card के साथ बढ़ा सकते हो। इसमें आपको क्वाड रियर कैमरा सेटअप भी पीछे देखने दिया हुआ है, जिसमें आपको 48 मेगापिक्सल का मेन सेंसर होगा, जिसमें सोनी का IMX 586 sensor दिया गया है। इसमें आपको 20 मेगापिक्सल की सेल्फी दी गई है और साथ के साथ 4000 mAh की बैटरी और 18 वाट की फास्ट चार्जिंग के सपोर्ट के साथ है। अब देखना यह होगा कि अब tiktok करता क्या है। लेकिन आपको यह भी बता दूं कि tiktok के जो सेल्फी कैमरा, जिस मोबाइल का जो सेल्फी कैमरा है, इसमें बहुत सारे ऐसे कुछ खास फीचर्स दिए हैं जिनके द्वारा tiktok में मुजरा करने में मजा आएगा।
देखते हैं क्या होता है इसका tiktok के मोबाइल का इंडिया में इसका क्या फीचर्स हो गया, अब तो आने वाले टाइम में ही पता चलेगा। लेकिन हाँ, इतना ज़रूर है कि अब tiktok अब पता नहीं क्या से क्या कर सकती है। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं अपने अगले इंटरेस्टिंग खबर की तरफ। जो अगली खबर हमारे पास आ रही है ऑनर की तरफ से। जी हाँ, ऑनर अपने नए स्मार्टफोन सीरीज V series में V30 और V30 Pro पे काम रही। चाइना के ट्विटर वीवो पे एक हुआवे के V30 Pro की एक फ्रंट इमेज निकलकर सामने है, जिसमें आप देख सकते हैं इसमें पंच होल डिस्प्ले दिया गया है। खबर यह भी कहा जाता है इसमें 60 मेगापिक्सल का कैमरा भी दिया जा सकता है। अब देखते हैं कब ये ग्लोबली लॉन्च किया जा सकता है। लेकिन आपको बता दें ऑनर के V30 V30 Pro में किरिन का 9900 चिपसेट जो 5G support करेगा। और यहाँ पे आपको ये भी बता दूं कि इस बार कंपनी V30 Pro में 5G support के साथ लॉन्च कर सकती है। और साथ में आपको इसमें 40 वाट का सुपर चार्ज और 4200 mAh की बैटरी देखने को मिले। हालांकि अभी कंपनी ने इसकी कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं किया कि कब वो ग्लोबली इसे लॉन्च कर सकती है, लेकिन अब ये तो खबर ही है कि लगता है 2020 में इसे लॉन्च कर सकती है। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ और अगली खबर हमारे पास trai के द्वारा है। जी हाँ, इस समय आप लोगों को IUC के चार्जेस की वजह से trai काफ़ी उथल पुथल मचा रखी है टेलीकॉम इंडस्ट्री में। तो आपको बता दें कि अब जो आपके फ़ोन की जो इनकमिंग रिंग बजेगी वो बजेगी 30 सेकंड की। जी हाँ, क्योंकि trai का हवाला देकर जो टेलीकॉम कंपनी थी वो 25 सेकंड कर दिए थे और यहाँ तक जियो ने trai का हवाला देकर अपनी जो इनकमिंग रिंग वो 20 सेकंड कर दी, लेकिन अब trai ने तय किया है कि जो अब इनकमिंग कॉल में जो रिंग होगी वो 30 सेकंड बजेगी। इसके अलावा trai ने लैंडलाइन के लिए 60 सेकंड का समय मतलब 60 सेकंड का टाइम निर्धारित किया गया है। और यहाँ तक आपको यह भी बता दूं कि trai ने स्पेशली सारे टेलीकॉम्स को यह ऑर्डर दिया है कि अगर कॉल रिलीज मैसेज ना मिलने पर 90 सेकंड्स के बाद आंसर्ड कॉल रिलीज करना अनिवार्य होगा। अब देखते हैं आखिर क्या होगा, कैसे कब ये चीज़ें इम्प्लीमेंट हो, लेकिन इतना कंफर्म है कि अब जो आपकी इनकमिंग कॉल होगी उसमें आपको रिंग 30 सेकंड बजेगी। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ और अगली खबर है हमारे पास रियलमी की तरफ से। जी हाँ, आपको पता होगा कि रियलमी ने Realme 3 Pro के लिए अपना जो नया सिक्योरिटी अपडेट है, जो सिक्योरिटी पैच के साथ ऑफिशियल डार्क मोड का फीचर भी दिया और साथ के साथ इसे रोल आउट भी कर दिया। तो अगर अभी तक आपने इसे इंस्टॉल ना किया हो तो आप अबाउट सेक्शन में जाके सॉफ्टवेयर अपडेट कर ले तो आपको एक डार्क मोड का फीचर और साथ के साथ अक्टूबर का सिक्योरिटी पैच भी मिल जाएगा। आपको बता दें कि यह अभी हाल ही में अगस्त के महीने पे Realme 5, Realme 5 Pro launch किया गया था, जिसमें आपको Realme 5 की कीमत करीब 9,999 रुपये रखी गई थी, लेकिन अब इसका 1000 रुपये प्राइस कट किया गया। इसकी कीमत जो नई कीमत निकल के सामने आई हुआ है 8,999 रुपये। इसे आप फ्लिपकार्ट के द्वारा खरीद सकते हैं। साथ के साथ आपको एक्सिस बैंक कार्ड के साथ 10% का डिस्काउंट भी दिया जा रहा है। तो अगर आप Realme 5 का वेट कर रहे हो तो आप इसे आसानी से खरीद सकते हैं, जिसमें आपको 1000 रुपये की प्राइस कट देखने को मिल सकता है।
दोस्तों बस फिलहाल आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई हो। अगर आपको वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और कमेंट्स करके मुझे अपना सुझाव ज़रूर देना। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं आपको एक नोटिफिकेशन मिल जाए। मिलता हूं आपसे मैं अपने एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।